कोरबज जिला में मैला की दिंदाड़े हत्या का मामला सामने आया है जहां जमीन विवाद की चलते उसके जेट नहीं टंग्या से तीन बारवार कार मैला को मार डाला मामला कुसमुंडा थाना छेति के छिंदबूर गाउं का है पुलिस ने आरूपी को गृपतार किया है जानकरी के नुसार छिंद पूर्निवासी अमेरीका बाई उम्र 38 साल पती गिर्धारी स्रिवास की मौत हो जाने के बाद अपने साथ ससुरसाथ गाउं में रहती थी रोज की तरह सुकवास वाक काम कर घर के पास जमीन पर गोवर के कंडे बना रही थी उसी दरान उसका जेट बनवारी स्रिवास उम्र 44 साल करिब 10 बजे मौके पर पहुँचा और जमीन को लेकर अमेरीका व्याई से विवाद करने लगा बताया जा रहा है कि दोनों परिवार के बीच में जमीन को लेकर पुराना विवाद चर रहा था सुकवार को फिर से जब विवाद हुआ तो बनवारी ने पहले तो जगड़ा किया इसके बाद घर के अंदर गया तंग्या लाया और महिला के गले में तीन बार मार कर दिया जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई गटनक बाद बनवारी फ्रार हो गया था जिस वक्त वरदात को अंजाम दिया गया उस वक्त गटने स्थल पर कोई भी ब्यक्ति नहीं था आसपास के लोगों ने जब मजला के लास देखी तो पुलिस को सुचना दी खबर लगते ही पुलिस की टिम मौके पर पहुची थी वही कुछ देर बाद आरोपी ने खुद थाने जा करके अपना जूर्म कबूल कर लिया जिसके बाद बनवारी को पुलिस ने गृतार किया है फिलाल साओ को पोश्ट माटन के लिए भेजा किया है पुलिस अब मामले की जाज में जूटी है पर जिनों ने बताया कि आरोपी बनवारी और उसके बाई गिधारी सिवास का पास में ही जमीन है जिसमें काफी दिनों सिवास चर रहा था जिसकी जलते दोनों अलग-अलग रहने लगे थे बनवारी भी अमेरिका बाई के घर के बगल में ही रहा था कुछ महीने पहले उसके उसने अमेरिका बाई की पती गिधारिक सांथ भी खूब मार पिट किया था जिसे उसके सरीर में काफी चोटे भी लगी थी मामला हर्दी बजार चोकी में दर्ज भी हुआ था हालाकि संधाय इसके बाद मामला सांथ हो गई थी मगर चार मिना पहले ही गितारी की किसी बीमारी के वज़े से मौत हो गई अब ये घटना हुई है